नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभेन सिंह और आप देख रहे हैं Farming india यूट्यूब चैनल। आज की video में हम बात करने जा रहे हैं कि किस प्रकार आप गेहूं का स्टोर यानी उसका भंडारण करें ताकि उसे घुन ना लग सके और वह लंबे समय तक सुरक्षित रखा रहे। दोस्तों, अक्सर जो इस सीज़न में गेहूं का रेट होता है वह कम होता है, इसलिए किसान भाई उसे अभी बेचते नहीं हैं और उसे का स्टोर कर लेते हैं। और जो गेहूं का रेट है वो बरसात के मौसम के बाद यानी सर्दियों में नवंबर दिसंबर में उसका रेट तेज़ हो जाता है, इसलिए किसान भाई उसे स्टोरेज कर लेते हैं। और जो किसान भाई अपने घर पर ज़्यादा पशु रखते हैं और खुद के खाने के लिए भी गेहूं का स्टोरेज कर लेते हैं, लेकिन अक्सर यह होता है कि जो उन्होंने गेहूं रखा हुआ है उसमें घुन लग जाती है और वह ख़राब हो जाता है। और घुन लगने से गेहूं का वज़न बहुत कम हो जाता है, वह बिल्कुल खोखला हो जाता है। और यदि आपके पशु या स्वयं आप ही इसे खाते हैं तो यह आपकी सेहत के लिए भी नुकसानदायक होता है। दोस्तों, इसलिए आपको हम कुछ तरीके बताने जा रहे हैं, यदि आप वह करते हैं तो आपका गेहूं बिल्कुल सुरक्षित रहेगा और उसमें घुन बिल्कुल भी नहीं लगेगा। दोस्तों, आपको सबसे पहले करना क्या है, जब आपका गेहूं निकले, यदि आपका गेहूं हार्वेस्टर से निकलता है तो लगभग उसे दो दिनों तक धूप में अच्छी तरह से सुखा लें, क्योंकि जो गेहूं हार्वेस्टर से निकलता है उसमें नमी की मात्रा थोड़ी ज़्यादा होती है। लेकिन जो गेहूं थ्रेसर से निकलता है वह अच्छा सूखा हुआ होता है, फिर भी उसे एक आध दो दिन तक धूप में सुखा लें, उसके बाद उसका भंडारण करें। और दोस्तों, आपको इसमें यह करना है कि जो आपने गेहूं सुखाने के लिए डाला हुआ है, जब आप उसे कमरे में या किसी टंकियों में रख रहे हैं तब वह गर्म नहीं होना चाहिए। यदि आप गर्म गेहूं टंकियों में भर दोगे तो उसमें एक उमस आएगी और जिससे गेहूं के ख़राब होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। और दोस्तों, आपको यदि बड़े पैमाने पर गेहूं का स्टोरेज करना है तो उसके लिए आपको एक ऐसे कमरे का चयन करना है जहां पर जो वो कमरा है वह पूरी तरह से बंद हो और वहां पर चूहे ना जाते हों और जो पानी है बरसात का वह भी ना आता हो। और जो आप देखते हैं कि बरसात के मौसम में दीवालों के पास सीढ़ सी आ जाती है, वह भी नहीं आती हो। दोस्तों, आपको ऐसा कमरा चुनने के बाद उसमें सबसे नीचे भूसा की लगभग दो दो इंच की परत डाल देनी है। इससे यदि आपके कमरे में बरसात के मौसम में सीढ़ भी आएगी तो वह भूसा के से नहीं आ पाएगी। और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपको भूसा के ऊपर जो पॉलीथिन रहती है, बाज़ार से पॉलीथिन लाना है या आपके घर में कोई बड़ा सा फट्टा या पॉलीथिन हो तो उसे बिछा देना है भूसा के ऊपर पूरे कमरे में। और जो बगल की दीवारें रहती हैं उनमें भी थोड़ी ऊपर तक वह पॉलीथिन बिछा देना है ताकि उसमें किसी भी प्रकार की सीन ना लग सके। और जहां आप gehu storage करें वह कमरा खुला हुआ होना चाहिए, लेकिन उसमें आपको यह ध्यान रखना है कि जब पानी बरसता है और जो हवा रहती है उसमें थोड़ी थोड़ी नमी रहती है, तब आप उस कमरे के गेट बिल्कुल बंद रखें ताकि जो हवा के द्वारा नमी है वह आपके गेहूं तक ना पहुंच सके और आपका गेहूं सुरक्षित रहे। और दोस्तों, इसके बाद आपको वह गेहूं भरना है और गेहूं भरने के बाद आपको उसमें दो तीन चीज़ें रखनी हैं जो आपके गेहूं को घुनने से बचाएंगी और आपके गेहूं को बिल्कुल सुरक्षित रहेंगी। सबसे पहले आपको कह दें कि आपको अपने जो गेहूं रखा हुआ है उसमें जो जहर है सल्फास, उसकी गोली नहीं रखना है। यदि कभी भी वह गोली आपके या आपके पशुओं के खाने में इस आटा चक्की से पिस जाए और चली जाए तो इससे बहुत नुकसान हो सकता है, इसलिए आपको यह जहर कभी भी नहीं रखना है। आपको इसके जगह पर जो नीम की टहनी रहती हैं वह रखना है। जो गीली नीम की टहनी होती है वह बहुत सारी छोटी छोटी ले लेना है और जगह जगह पर गेहूं में रख देना है। और जो दूसरी चीज़ आपको रखनी है वह है लहसुन। आपको लहसुन की पोथी लेनी है और दोस्तों लहसुन की वह पोथी लें जो बिल्कुल सूखी हुई हो, बिल्कुल जो ताज़ा खुदा हुआ लहसुन रहता है उसकी गांठ ना लें, वह सूखी गांठ लेकर उसकी जो कली निकलती हैं वह अलग अलग निकाल लें और उन्हें भी गेहूं के बीच बीच में रख दें। और दोस्तों तीसरा तरीका आपको करना है वह जो बाज़ार में चूना आता है, आपको वह चूना लाना है और उसके जो टुकड़े रहते हैं वह किसी कपड़े में बांध के और उसे रख देना है जगह जगह। दोस्तों इससे यह होता है कि जो जितनी भी नमी आती है गेहूं में वह यह चूना सोख लेता है, इससे आपका गेहूं ख़राब नहीं होता है।
दोस्तों, इतने तरीके थे जिससे आप अपने गेहूं को सुरक्षित रख सकते हैं। और यदि आप अपने गेहूं का भंडारण टंकियों में करते हैं तो आपको उन टंकियों को सतह से थोड़ा ऊपर रखना है। यदि हो सके तो उनका स्टैंड बनवा लें, नहीं तो उनके नीचे कोई लकड़ी का टुकड़ा या जो गुम्मा रहते हैं वह रख दें, जिससे वह सतह से थोड़ी ऊपर रहेगी और उनमें जो सीढ़ नहीं लग पाएगी और आपका गेहूं सुरक्षित रहेगा। दोस्तों, किसान हित की जानकारी है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करें और वह लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। हम अपने चैनल पर kheti kisani एवं pashupalan की वीडियो लाते रहते हैं। बहुत ही जल्द मिलते हैं अगली video में। जय हिंद, जय भारत।